Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे worksheet 3 के क्वेश्चंस को, और यहाँ पे कहता है use the protractor and measure the following angles. तो हम लोग यहाँ पे एंगल को मेजर करने के लिए, आ, यूज करेंगे प्रोटेक्टर का, और जो हमारा यूनिट होगा standard unit of an angle is degree. हमारा यूनिट क्या होता है, डिग्री होता है, और डिग्री में हम एंगल को मेजर करते हैं। दी स्पेशल सिंबल, ये देखिए सिंबल है हमारा डिग्री का, is use for degree. We use protractor to measure an angle. तो किसी भी एंगल को मेजर करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, यहाँ पे प्रोटेक्टर यूज करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोटेक्टर को आप ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे 0, 10, 20, 30 इस तरह से आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है। ओके, अब यहाँ से देखिए राइट साइड से आप नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है, 0, 10, 20, 30, 40 इधर से बढ़ता हुआ आ रहा है। तो आप क्या देख रहे हैं, प्रोटेक्टर में आपका एक तरफ से बढ़ रहा है और साथ ही साथ यहाँ दूसरे तरफ से भी बढ़ रहा है। तो ऐसा क्यों दिया हुआ है, क्योंकि एंगल जो हुआ करता है वो दोनों तरफ से ओपन होता है। आप यहाँ पे देखिए ये हमारा एंगल है, ये हमारा राइट साइड से ओपन हो रहा है और ये जो एंगल हमारा एंगल है लेफ्ट साइड से ओपन हो रहा है। इसलिए यहाँ पे हमारा जो वैल्यू दिया हुआ है दोनों तरफ से दिया हुआ है ताकि हम दोनों तरह के एंगल को मेजर कर सकेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है, there are two rows of numbers marked on the protractor. तो ये हमारा प्रोटेक्टर है, यहाँ पे पहले तो इस तरह से मार्क किया गया है और दूसरी तरफ इधर से मार्क किया गया है। अब एक जो हमारा मार्किंग है वो किसके इक्वल होता है, 1 डिग्री के इक्वल होता है। ये भी हम लोग को लर्न करना पड़ेगा। Each sub division denotes 1 degree. एक डिवीजन कितना बताता है हमारे पास, 1 डिग्री बताता है। तो 0 से कहाँ तक गया है, 0 से 180 तक गया हुआ है। इसका मतलब 0 से 180 तक के वैल्यू को हम मेजर कर सकते हैं प्रोटेक्टर के हेल्प से। अब आ, कहता है लास्ट यहाँ पे the protractor is having two scales in reverse order. तो यहाँ पे जो ऑर्डर है आप देखिए 0 से लेके 180 तक पहुँचा है और फिर इधर से 0 से लेके 180 तक पहुँचा है, तो दोनों तरफ से पहुँचा है। इसका मतलब ये हुआ कि हम दोनों तरह के एंगल को मेजर कर सकते हैं। It is because the angle to be measured may be facing either left और राइट। वो जो हमारा एंगल होगा वो हो सकता है राइट साइड फेस करे या तो फिर लेफ्ट साइड फेस करे, इसलिए हमारा दोनों तरफ से यहाँ पे आ, दिया हुआ है नंबर को। चलिए हम लोग एक्सरसाइज में देखेंगे अभी किस तरह से हम यूज करेंगे प्रोटेक्टर का यहाँ पे एंगल को मेजर करने के लिए। तो चलिए यहाँ पे ध्यान से देखिए आप, ये हमारा एंगल है, एंगल्स ओपनिंग टू लेफ्ट, ये लेफ्ट साइड ओपन हुआ है तो हम लोग लेफ्ट साइड से मेजरिंग स्टार्ट करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और ये जो एंगल आप देख रहे हैं ये राइट साइड से ओपन हुआ है, तो हम लोग एंगल जो राइट साइड से ओपन हुआ है और राइट साइड से मेजरिंग स्टार्ट करेंगे। तो angle opening to the left are measured on the scale which increases from left to right. Angle opening to the right are measured on the scale which increases from right to left. तो ये हम लोग समझ गए कि यहाँ पे दोनों तरफ से मार्किंग क्यों किया गया है प्रोटेक्टर में।
चलिए अब यहाँ पे हमारे पास worksheet 3 है, इसके, अ, जो एंगल्स दिए हुए हैं हम लोग इसको यहाँ पे मेजर करेंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं, ये हमारे पास protector है, हम मेजर करेंगे। तो कैसे करेंगे, ये देखिए बीच का पॉइंट है, आपको ये ध्यान रखना है। यहाँ पे आपको वर्टेक्स रखना है, जैसे ये हमारा एंगल है तो एंगल का ये हमारा वर्टेक्स है, ओके। तो इस वर्टेक्स को इस जो protector है इसके बीच वाले पॉइंट से आपको मिलाना है और इसके जो आर्म है ना, ये आर्म को आपको इस लाइन से, अ, के साथ कोइंसाइड कराना है। तो आप देख लीजिए हम लोग यहाँ पे इसको ले लेते हैं। तो अभी कहाँ पे ये आएगा, ये जो हमारा आर्म है इसको हम यहाँ पे इसके साथ कोइंसाइड कराएं और वर्टेक्स को यहाँ पे मैच कराएं, ठीक है। तो आप देखिए कहाँ पे हमारा फोकस कर रहा है, तो ये हमारा फोकस कहाँ पे कर रहा है, 45, ठीक है। ये हमारा 40 है और ये हमारा 50 है, इसके बीच में आ रहा है। तो ये हमारा कितना हो रहा है ना, 45 हो रहा है। तो यहाँ पे ये हमारा क्लियर हो गया कि जो एंगल है इसका वैल्यू कितना है, 45 डिग्री है। तो हम लोग को यहाँ पे 45 डिग्री नोट करना पड़ेगा। अब इस एंगल की हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे फिर से हम लोग मेजर करेंगे तो हमारा सेम होगा। आ, ये जो आर्म आप देख रहे हैं इसको, आ, ये जो हमारा protector है इसमें इस लाइन के साथ कोइंसाइड कराना है और ये हमारा वर्टेक्स है, वर्टेक्स को इस पॉइंट से हम यहाँ पे मिलाएंगे, ठीक है। तो आप देखिए ये कहाँ पे फोकस कर रहा है, ये हमारा 70, ठीक है, 70। ये हम जीरो से इधर से लेंगे, क्योंकि ये राइट साइड से ओपन हुआ तो हम इस तरफ से मेजरिंग लेंगे तो हमारा कहाँ पे जाएगा, 70 पे जा रहा है। इसका मतलब ये जो एंगल है इसका मेजरमेंट कितना हो गया हमारा, 70 हो गया। तो हम यहाँ पे 70 डिग्री नोट कर लेंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप एंगल नोट करेंगे तो उसके साथ आपको डिग्री भी नोट करना है, 45 डिग्री, 70 डिग्री। अभी इसको हम लोग मेजर करेंगे तो फिर से हम क्या करेंगे, ये जो पॉइंट है इसको हम वर्टेक्स के साथ मैच कराएंगे और ये जो आर्म है इस लाइन के साथ कोइंसाइड होना चाहिए। तो आप देखिए हम यहाँ पे कर लेते हैं, ये देखिए मैंने कर लिया। ये कहाँ पे जाके आपको, अ, मैच कर रहा है, तो ये हमारे पास है 100 और ये है 110, तो इसके बीच में यहाँ पे जा रहा है, मतलब 105 होगा हमारा, कितना होगा, 105। तो आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं 105 डिग्री, ठीक है। आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं 105 डिग्री, राइट, समझ गए। चलिए यहाँ पे हमारे पास एक और है, इसको हम लोग मेजर करेंगे। तो अभी ना हमको इसको मेजर करना है तो हम यहाँ से मेजर करेंगे। ये हमारा लेफ्ट साइड ओपन हो रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इस तरह से मेजर कर लेंगे। देखिए ये हम कोइंसाइड करा दिए। तो कोइंसाइड कराने के बाद ये कहाँ पे हमारा मैच कर रहा है, तो ये देखिए हमारा 35 के आसपास जा रहा है, ठीक है। तो 35 आपको इधर से देखना है, ये आपका 0 10 20 30, ये आपको नहीं देखना है क्योंकि ये आपका लेफ्ट साइड ओपन हो रहा है, है ना। तो जब लेफ्ट साइड ओपन हो रहा है तो आपको किधर से मैच कराना है, लेफ्ट साइड से लेके काउंटिंग करना है। तो 0 10 20 30 और 40 इसके बीच में आ रहा है। तो आप यहाँ पे 35 यहाँ पे नोट कर सकते हैं। ये हमारा कितना डिग्री आ रहा है, 35 डिग्री आ रहा है। तो इस तरह से हम लोगों को यहाँ पे मेजरमेंट कर लेना है। चलिए और भी एंगल से उसको हम लोग यहाँ पे मेजर कर लेते हैं। तो अभी हम लोग ई नंबर को मेजरमेंट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे किस तरह से मेजर करेंगे, यहाँ पे देखिए हम इस तरह से रख लिए, है ना।
और हमारा ये कहाँ पे जाके मिल रहा है, तो आप देख सकते हैं ये हमारा बिल्कुल 90 पे जा रहा है, ठीक है। जब हम इसको वर्टेक्स के साथ मैच कराएं और ये देख रहे हैं तो हमारा कहाँ पे जा रहा है, 90 पे जा रहा है। तो इसका मतलब ये हो गया कि हमारे ये 90 डिग्री हो गया। हम यहाँ पे भी नोट कर सकते हैं 90 डिग्री। तो अभी ना ये एंगल हम कैसे मेजर कर सकते हैं, तो किसी भी आर्म को आप ले लीजिए, चलिए हम इधर से ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम रख लेंगे इस पॉइंट को, हम इस आर्म के साथ यहाँ पे कॉन्साइड करा लेंगे और आप देखिए ये जो हमारा दूसरा आर्म है वो कहाँ पे जा रहा है, ठीक है। तो आप इधर से ले रहे हैं तो 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 110 120 इसके बीच में आपका जा रहा है। इसका मतलब ये हो रहा है कि ये आपका 115 हो रहा है। कितना हो रहा है, 115 हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या नोट कर लेते हैं, 115, ओके, 115, क्लियर। अब नेक्स्ट हमारे पास ये आएगा, तो चलिए हम इसको कैसे मेजर करेंगे। यहाँ देखिए, आ, हम फिर से यहाँ पे ये जो वर्टेक्स है इसको हम इसके साथ कॉन्साइड कराएंगे, यहाँ पे देख लीजिए, और दूसरा जो आर्म है उसको हम चेक करेंगे कहाँ पे ये मैच कर रहा है। तो ये हमारा 120 की ओर फोकस कर रहा है। कितना फोकस कर रहा है, 120 की ओर। कैसे, यहाँ पे आप देख लीजिए ये आपका 60 भी है और 120 भी है, लेकिन आप क्यों कौन सा मान के चलेंगे, तो आप इधर से ले रहे हैं ना, हाँ ना, ये लेफ्ट साइड से ओपन हो रहा है ना, तो आपको लेफ्ट साइड से काउंटिंग करना है। तो लेफ्ट साइड से आप 0 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120, ठीक है। तो आप जिधर से एंगल ओपन होगा उधर से आपको मेजर करना है। तो यहाँ से आप कितना तक पहुँच गए, 120 तक पहुँच गए हैं, तो 120 इसका वैल्यू हो रहा है, ओके, 120 डिग्री। आप यहाँ पे 120 डिग्री नोट कर लीजिए। और लास्ट का जो है ये बिल्कुल आसान है, ये हमारा स्ट्रेट एंगल होगा, 180 के वैल्यू है। आप यहाँ पे बीच पे रख लीजिए, तो जिधर से भी आप ले सकते हैं, आप, अ, यहाँ पर आप इधर से भी ले सकते हैं, इधर से भी ले सकते हैं, दोनों ही तरफ से आप लेंगे तो आपको कितना वैल्यू मिलेगा, 180 के इक्वल मिलेगा, ठीक है। 0 से लेके 180, इधर से भी काउंट करेंगे तो भी, इधर से भी काउंट करेंगे तो भी ये हमारा कितना आएगा, 180 के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ पे किस तरह से एंगल को मेजर करना है ये हमने समझ लिया है, बड़े आसानी से हम लोग एंगल को मेजर कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो हमारे पास है ये कहता है construct angles of the following measures, label the angles and name them. हमको इसका नेम करना है और क्या करना है, हमको कंस्ट्रक्ट भी करना है। तो हम लोग कैसे करेंगे, सबसे पहले तो यहाँ पे ए नंबर हम लोग नोट कर लेते हैं, हमको कितना डिग्री बनाना है, 40 डिग्री। तो चलिए सबसे पहले हम लोग को यहाँ पे एक रे ड्रॉ करना पड़ेगा कुछ इस तरह से। हम यहाँ पे राइट साइड से ओपन होता हुआ बना लेंगे। तो ये देखिए हम यहाँ पे एक रे कंस्ट्रक्ट कर लिए, हम यहाँ पे, अ, एरो मार्क ले लिए, ओके, और ये हमारा हो गया पॉइंट, ठीक है। तो अभी वर्टेक्स ले लिए, हमको 40 डिग्री बनाना है, तो यहाँ पे हम इसको मैच कराएंगे। ये हमारा जो है इसको साथ मैच कराना है, और जब मैच हो जाए इसके बाद हमको क्या करना है, तो यहाँ से हमको लेना है 0, 10, 20, 30, 40, हम यहाँ पे डॉट लगा लेंगे, ठीक है। 40 पे हम डॉट ले लिए। अब इसको हम क्या करते हैं, यहाँ से एक और दूसरा रे ड्रॉ करते हैं जो कि दूसरा आर्म होगा हमारा इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे हम मार्क कर लिए, ओके। अब ये हमारा क्या हो गया ना, दूसरा आर्म हो गया, और एंगल कितना हो गया इसका मेजरमेंट 40 डिग्री हो गया। और यहाँ पे हमको क्या करना है, इसका नेम भी देना है। तो नेम में हम क्या दे सकते हैं, इसका नाम यहाँ पे ए, बी और सी दे सकते हैं, राइट। चलिए बी नंबर हम लोग बनाते हैं। बी नंबर पे कितना है, 75 डिग्री। तो फिर से हम लोग को यहाँ पे लेना पड़ेगा एक, आ, यहाँ पे ले लिए एक, ठीक है। ये हम कंस्ट्रक्ट किए, हमारा एक रे हो गया। यहाँ पे वर्टेक्स ले लेते हैं, 75 लेना है। तो हम राइट साइड से ओपन होता हुआ बना रहे हैं, तो फिर इसको हम कंस्ट्रक्ट कर लिए, 75 लेंगे। कहाँ तक जाएंगे हम, सेवेंटी फाइव तक जाना है हमको। तो 70 हमारा ये रहा, देख लीजिए, ठीक है। तो 70 के आगे हमको जाना है, यहाँ पे जाना पड़ेगा, 75 हो जाएगा। हम यहाँ पे मार्क कर लेते हैं, मार्क कर लिए। अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से मैच करेंगे, ठीक है। इससे पास होता हुआ एक हम लोग आर्म बना लेंगे। चलिए ये हमने बना लिया, ओके। तो ये हमारा कितना डिग्री हो गया, 75 डिग्री। इसका नाम हम कुछ दे सकते हैं, पी, क्यू और आर, इस तरह से दे देते हैं। फिर हमको 90 डिग्री बनाना है, तो बहुत ही आसानी से हम बना सकते हैं। ये लीजिए, हम सी नंबर यहाँ पे आ, बना लेते हैं, लेफ्ट साइड से ओपन होता हुआ, ओके। आ, यहाँ पे हम इधर से लेंगे, है ना, इधर से ले लेते हैं। हमारा लेफ्ट साइड से ओपन होगा अभी। तो यहाँ पे हमको लेना पड़ेगा एरो मार्क और यहाँ पे हम वर्टेक्स ले लिए, ओके। तो हम यहाँ पे फिर से इसको मैच कराएंगे यहाँ से, और 90 पे हमको मार्क कर देना है। तो 90 ये है, यहाँ पे हम मार्क कर लिए। अब हमको क्या करना है, इसको हमको मैच करा देना है इस तरह से, ओके। ये देखिए, ठीक है। तो ये लंबाई जितना हो आप ले सकते हैं, कोई बात नहीं है। ये हमारा कितना हो गया, 90 डिग्री हो गया। इसका नाम हम दे देते हैं एल, एम और ये एन, ठीक है। नेम आप कुछ भी दे सकते हैं, आपके ऊपर है, जो आपको अच्छा लगता है आप दे दीजिए। 100 डिग्री बनाना है, तो चलिए 100 डिग्री बना लें। यहाँ पे हम फिर से मार्क कर लेते हैं, ओके। ये कुछ इस तरह से ले लिए हम, ठीक है। और इधर हमारा ये पॉइंट हो गया कितना, 100 डिग्री। तो अभी हम राइट साइड से ओपन होता हुआ बनाते हैं, ठीक है। राइट साइड से इधर से हम काउंटिंग कर लेंगे, तो कहाँ पे आएगा, ये हमारा 90 हो गया, यहाँ पे हमारा 100 हो रहा है। तो 100 पे हम मार्क कर लेते हैं कुछ इस तरह से, यहाँ पे हमने मार्क कर लिया, ठीक है। अब इसको हम मैच कर देते हैं यहाँ से, ओके, इस तरह से, ठीक है। तो ये हमारा कितना डिग्री हो जाएगा, 100 डिग्री हो जाएगा। और इसका नाम हम कुछ दे सकते हैं, जैसे हम दे देते हैं पी क्यू आर, तो दे चुके हैं, ओके।
डी ई एफ ले लेते हैं, डी ई और ये एफ, ये हमारा नेम हो गया। ये हमारा क्या हो गया, वर्टेक्स। हमको कितना बनाना है, 120 डिग्री बनाना है ई नंबर पे। तो चलिए ई नंबर पे हम लोग 120 बना लेते हैं। राइट साइड से कि लेफ्ट साइड से, चलिए लेफ्ट साइड से बनाते हैं। हम लोग लेफ्ट साइड से ओपन होता हुआ बना ले, तो यहाँ पे हम बना लेंगे। ये हमारा हो गया, ये पहला आर्म ले लिए, 120 ले रहे हैं। तो हम लोग लेफ्ट साइड से बनाते हैं, आप राइट साइड से भी बना सकते हैं, आपके ऊपर है कि आप किधर से बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम मैच कर लिए हैं। अब हमको इधर से काउंटिंग करना है, 0 10 20, कहाँ तक जाएंगे हम, 120 तक जाएंगे। हम ये 120 पे यहाँ जाके मार्क कर लेंगे। अब इसको हम ये मैच करेंगे यहाँ से, ठीक है। तो ये हमारा कितना डिग्री हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा 120 डिग्री। क्लियर। इसका नेम हम दे सकते हैं, आ, यहाँ पे देते हैं ए ओ और ये बी दे दिए। नेक्स्ट हमारा क्या है, fifty, one hundred and fifty five, तो ये भी हम बना सकते हैं। यहाँ पे हम लोग बना लें, एफ नंबर हमारा 155, इसको हम राइट साइड से ओपन होता हुआ बनाएंगे, ठीक है। ये जो एंगल होगा हमारा किधर से ओपन होगा, राइट साइड से ओपन होगा। तो चलिए हम यहाँ पे फिर से एक ले लिए, एक आर्म बना दिए। आ, ये हमारा यहाँ पे वर्टेक्स ले लेते हैं और फिर इसको हम यहाँ से मैच कर लेते हैं, यहाँ से कुछ इस तरह से। ये देखिए कितना लेना है हमको, 155। तो ये 120, 130, 140, 150, 150 है। 150 से आगे जाना है, चूँकि राइट साइड से हम ले रहे हैं तो इधर से हमको इंक्रीज करता हुआ जाना है, ठीक है। तो अगर आप लेफ्ट साइड से लेंगे तो लेफ्ट साइड से आपको बढ़ना है। तो हम अभी राइट साइड से ले रहे हैं तो हमको कहाँ तक जाना पड़ेगा, 150 के आगे 155। तो ये हमारा 150 है, 150 से यहाँ 155 होगा, यहाँ पे हम मार्क कर लेते हैं। ओके, अब इसको हम यहाँ से मैच करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से हमारा यहाँ पे मिलान हो जाएगा। हम इसको मिला देते हैं तो ये जो एंगल बनेगा वो कितना हो जाएगा हमारा 155 डिग्री। अब इसका नाम हम कुछ दे सकते हैं, जैसे एक्स, वाई और जेड, ये हमने दे दिया। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। वर्कशीट 3 के सारे क्वेश्चंस को हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया।